स्वागत है ब्रेक के बाद आप सभी का आपके फेवरेट शो आरोग्य मंत्र में। आइए अपनी बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। जी डॉक्टर साहब, तो आपने बात की अंडर वेट के बारे में और overweight के बारे में, और आजकल मार्केट में बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं अपने वेट को बढ़ाने के लिए, वेट को घटाने के लिए, पिल्स हैं, वेट मैनेजमेंट टेक्निक्स हैं।
जी। जी।
तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्या वो सही तरीका है, जैसे आपने कहा कि मतलब हम अपने वेट को हमेशा आइडियल रखें और कंट्रोल रखें, लेकिन उससे पहले आई एम सॉरी, हमारे अगले कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, पहले हम उनसे बात करते हैं।
जी।
हेलो, हाँ जी, welcome to our show Arogya Mantra.
हेलो
नाम बताइए अपना,
जी मेरा नाम काजल है वडोदरा गुजरात से बोल रही हूँ।
कहाँ से बोल रहे हैं? अच्छा, पूछिए डॉक्टर चौहान से अपना सवाल।
हाँ मेरा वेट अभी काफ़ी बढ़ रहा है मतलब स्वेलिंग है वेट तो फिफ्टी वन ही है बट वेस्ट में वगैरह मतलब थाइस में स्वेलिंग कैसा हो रहा है कुछ ज़्यादा ही।
जी। अच्छा। हम्म हम्म। देखिए, जब भी आपको कभी थाइज में, हिप्स में, इस एरिया में अगर हैवीनेस महसूस होने लगे तो ये पहला लक्षण है कि अब आपका कहीं ना कहीं पाचन मेटाबॉलिज्म में गड़बड़ शुरू हो गया है।
जी।
इसको ज़रा समझ लीजिए अच्छी तरह से। आज हमारा विषय भी वेट के ऊपर ही है और कई बार हम इसको नज़रअंदाज अगर कर देते हैं तो फिर नेक्स्ट स्टेप आपका मोटापा या वेट बढ़ने का शुरू हो जाएगा इसके बाद।
जी जी।
तो जब भी हमारे शरीर में fat का डिपोजिशन शुरू हो जाता है कहीं पर, तो इसका मतलब हमारा पाचन जो है वो ठीक नहीं है या हम खाना जो है वो कुछ गलत खा रहे हैं।
हम्म,
तो सबसे पहली चीज़ हमें अपने खाने को ही चेक करना चाहिए, उसमें कोई गरिष्ठ भोजन तो नहीं खा रहे हैं, कोई बहुत ज़्यादा चिकनाई वाली चीज़ें तो नहीं खा रहे हैं। और कभी कभार ऐसा भी हो सकता है कि आपका खाना बिल्कुल नॉर्मल है, कोई चीज़ आप खा ही नहीं रहे उस तरह की, फिर भी आपका जो है fat बढ़ रहा है। दैट मीन्स कि आपकी अग्नि जो है वो मंद हो गई है, अग्नि पूरा आपके भोजन को नहीं पचा रही है, आम बन रहा है, आम जा करके वो डिपॉजिट हो रहा है। तो दोनों केसेस में आपको क्या करना है, एक तो आपको अग्नि, पहले दूसरे केस में तो अग्नि को प्रदीप्त करने के लिए, अग्नि को तेज करने के लिए आपको काम करना है, और पहले वाला केस है अगर खाना गड़बड़ है तो वहाँ खाना आपको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। अग्नि को तेज करने के लिए बहुत सिंपल सा एक फार्मूला आपको बताता हूँ, वो आप बना लीजिए घर में ही।
जी।
आपको चार चीज़ें लेनी है, पुदीना, सौंफ, जीरा और धनिया। पुदीना, सौंफ, जीरा, धनिया बराबर बराबर मात्रा में लेके कूट करके चूर्ण बना लीजिए और इस चूर्ण में से एक एक चम्मच भोजन के पश्चात जो है आप गुनगुने पानी से सेवन कर लीजिए। दूसरा, जब भी खाना खाएं उस समय पानी में थोड़ी अदरक उबाल करके आप पीते रहें गरम गरम खाने के बीच में, खाने के बाद में नहीं, खाने से पहले भी नहीं, खाने के साथ साथ एक कप पानी में थोड़ी अदरक डाल करके उबाल करके और अदरक वाला पानी आप भोजन के साथ पिएं तो इससे भी आपका पाचन ठीक रहेगा और आपका जो भी एक्स्ट्रा fat थोड़ा जमा होना शुरू हुआ है वो ठीक हो जाएगा। थोड़ी एक्सरसाइज भी करिए, व्यायाम करिए, उससे भी आपको बहुत फर्क पड़ेगा।
ठीक है जी, तो जो बातें आपको डॉक्टर चौहान ने कही उनको आप ज़रूर पालन कीजिए, आज से कीजिए, क्योंकि जैसा सर कह रहे हैं कि इसके बाद अगला स्टेप आपका weight gain होने का हो सकता है। ठीक है, हमें कॉल करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
जी डॉक्टर साहब।
जी, देखिए जैसा इन्होंने कहा, आपने प्रश्न पूछा था कि भी आजकल वेट मैनेजमेंट के लिए, वेट बढ़ाने के लिए, वेट कम करने के लिए बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं। लेकिन सबसे पहली चीज़ ये कि पहले आपको ये डिसाइड करना है कि क्या आप overweight हैं या क्या आप अंडरवेट हैं। आजकल मैंने देखा है कुछ लोग, ख़ास तौर से महिलाएं जो बिल्कुल अंडरवेट हैं, वो भी कह रही हैं मैं मोटी हूँ। पता नहीं कहाँ से दिमाग में कई बार एक मेंटल डिजीज़ भी आ जाती है कि माइंड में आपके बैठ गया कि मैं मोटी हूँ, तो ये फिर गलत हो जाता है। फिर जहाँ मन मानसिक रोग आपको हो गया तो फिर खाना नहीं खाते प्रॉपरली। कई लोग जो है वो खाना खा के उल्टी हो जाती है उनको, क्योंकि माइंड में वो बैठ गए, एनोरेक्सिया उसको बोलते हैं।
जी जी। हम्म हम्म।
तो सबसे पहली चीज़ आपको ये देखनी है कि क्या आपका वेट आइडल है अपनी, और दूसरी चीज़ आपकी प्रकृति है। मान लो आपकी कफ प्रकृति है तो कफ प्रकृति वालों का शरीर थोड़ा सा जो है हैवी होता है, उसमें नॉर्मल है, उसको आप ये मत समझिए कि आप मोटे हो गए हो। प्रकृति जो है वो बीमारी नहीं है, प्रकृति आपका नेचर है, ये भी समझ लीजिए। दूसरी चीज़ कि अगर आप वाकई में मोटे हैं और दुबले पतले हैं तो फिर एक ही प्रोसीजर उसमें आप अपनाएं, नेचुरल प्राकृतिक चीज़ों को आप यूज़ करें। जो भी आपको प्रोग्राम यूज़ करना है, चाहे आप दवाई लें, मैं तो कहूँगा कि आयुर्वेद में ही आएँ आप, क्योंकि आयुर्वेद में अति स्थूल पुरुष और अति कृश पुरुष, मतलब दुबले और पतले दोनों का जिक्र है और दोनों को रोगों के रूप में वहाँ बताया गया है और उसकी चिकित्सा भी लिखी है। तो इसको एज ए रोग समझ करके उसकी चिकित्सा करनी है आपने, ना कि आप कोई ऐसा प्रोग्राम लें कि मैं ये घोल के पी लेता हूँ, इससे मुझे भूख नहीं लगती तीन घंटे तक, छः घंटे तक, तो इससे मेरा वज़न कम हो गया।
हम्म हम्म। जी।
वो गलत तरीका, अननेचुरल है।
हम्म हम्म।
या आप कुछ ऐसे कैप्सूल खाएं जिससे आपकी मसल्स फूल जाएं, आपका शरीर फूल जाए, वो भी गलत तरीका है। प्राकृतिक रूप से, आयुर्वेदिक तरीके से रोग के कारण को समझ करके अपने रोग को दूर करिए। आप पतले हैं तो क्यों पतले हैं? हो सकता है आपका मोशन जो है वो ठीक नहीं आता है, आपको जो है लूज मोशन लगते हैं, आपको डायरिया होता है, या हो सकता है आपको कोई अपच है उसकी वजह से आपको कोलाइटिस हो गया है, आपको आईबीएस का रोग जो डॉक्टर बताते हैं वो हो गया है, उससे आपका weight loss हो सकता है।
जी। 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 जी।
हो सकता है मानसिक तनाव आपको चल रहा है, बहुत ज़्यादा टेंशन चल रही है, उसकी वजह से वजन कम हो रहा है।
जी।
हो सकता है डायबिटीज़ की वजह से आपको वेट कम हो रहा है। तो कितने ही कारण हो सकते हैं, कारण को पहले पकड़िए और कारण को ठीक करिए, तब आपका वजन नॉर्मल आएगा।
जी। जी डॉक्टर साहब, और मेरे दिमाग में अभी एक और सवाल है इसी बात पे, इसी टॉपिक पे। तो मेरा जो प्रश्न है वो ये है कि अक्सर हमने भारत में भी ये देखा है, आपने भी ये कहा है कि कुछ लोग होंगे, कुछ महिलाएं होंगी, कुछ पुरुष होंगे जिनके हाथ पैर बिल्कुल मतलब नॉर्मल होंगे, पतले होंगे, लेकिन पेट जो बाहर होगा, उसका क्या कारण है, उसे कैसे कम करना चाहिए?
जी। जी जी जी। पेट बाहर निकला हाँ। देखिए, पेट जब बढ़ता है, पेट बाहर निकलता है तो दो कारण होते हैं। ज़्यादातर तो fat जमता है वहाँ पर जाकर के, बहुत ज़्यादा fat वहाँ पेट के ऊपर जम जाएगा, हिप्स के ऊपर जम जाएगा, तो वहाँ पर हम कहते हैं आयुर्वेद में कि मेदो वह स्रोतस, जो fat कैरिंग चैनल्स हैं उनमें ब्लॉकेज हो गया है, तो fat वहीं जमने लगा है सारा। दूसरा कारण ये होता है, इसमें अगर चिकित्सा हम करेंगे तो स्रोतस शुद्धि की जाएगी। ऐसी हमारे पास औषधि, हमने एक स्लिम टी बनाई है, बहुत अच्छी चाय है, चाय क्या है, काढ़ा है, उसको सुबह शाम पिए तो fat कैरिंग चैनल्स को वो साफ करती है। दूसरा कारण जो होता है पेट बाहर आने का, वो पेट में गैस बनना। बहुत सारे लोगों को अफारा रहता है, गैस रहता है, fat नहीं होता, लेकिन गैस की वजह से उनका पेट बाहर निकल जाता है। तो वहाँ हमें जो है, हमें वातानुलोमन कराना है, यानी कि जो वात, जो वायु, जो गैस जो भरी हुई है आंतों के अंदर, उसको शरीर से बाहर निकालना है, उसके लिए चिकित्सा करनी है। उसके लिए हम कई प्रकार की दवाइयाँ देते हैं, आयुर्वेद में कई प्रकार की औषधियाँ उसके लिए वातानुलोमन के, अपान वायु को शुद्ध करने के लिए बहुत प्रकार की औषधियाँ हैं।
जी।
तो अच्छा प्रश्न आपने पूछा है, क्योंकि कभी कभार लोग जो है कारण को नहीं समझते, वो सोचते हैं मेरा पेट बाहर निकल रहा है, इसको कैसे करूं, दौड़ भी लगा रहे हैं, एक्सरसाइज भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, फिर भी पेट अंदर नहीं जा रहा है।
जी, जी।
तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप उसकी जड़ को नहीं पकड़ रहे हैं, कहीं ना कहीं जो उसका रूट है वो अभी भी बना हुआ है, तो वो जब तक रूट नहीं जाएगा तब तक रोग नहीं ठीक।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी। जी। बिल्कुल डॉक्टर साहब, और आयुर्वेद को हम अपनाएंगे तो जड़, जड़ को अवश्य पकड़ पाएंगे।
जी बिल्कुल।
तो दोस्तों आप कहीं मत जाइएगा, आज हम बात कर रहे हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर प्रताप चौहान से वेट कंट्रोल के बारे में। बहुत ही दिलचस्प डिस्कशन चल रही है। हमारा नंबर ज़रूर ध्यान रखिएगा, फ़ोन उठाइएगा और हमें कॉल कीजिएगा zero one two nine four zero four zero four zero four पर। मिलते हैं आप सभी से इस छोटे से ब्रेक के बाद।